सो स्टार्ट करेंगे हम कंडीशन फॉर minimum deviation के लिए, और उससे भी पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि deviation क्या होता है। सो, जो prism है उसका जो Refractive Index है वो हमने मान लिया म्यू के बराबर, और यहाँ पर एक इंसिडेंट रे कंसिडर करी गई है इस डायरेक्शन में। अब यहाँ पर जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है वहां की बात करें तो वहां पर क्या हो रहा है, मीडियम चेंज हो रहा है। बाहर का जो मीडियम है वो हमने मान लिया एयर, और अंदर का जो मीडियम है वो prism है। तो क्योंकि यहाँ पर मीडियम हो रहा है तो यहाँ मीडियम चेंज हो रहा है तो यहाँ पर refraction होगा, और जब भी refraction होता है तो हमें वहां पर नॉर्मल की जरूरत पड़ती है। तो हमें इस पॉइंट पे एक नॉर्मल बनानी पड़ेगी, और नॉर्मल वो लाइन होगी जो कि पहले वाले सरफेस से परपेंडिकुलर होगी। सो फर्स्ट सरफेस के परपेंडिकुलर यहाँ मैंने नॉर्मल बना दी। अब नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल होता है उसे बोला जाता है एंगल ऑफ इंसिडेंस। अब बाहर वाला जो मीडियम है वो है रेरर मीडियम, अंदर वाला जो मीडियम है वो क्या है, डेंसर मीडियम। तो जब भी लाइट रे रेरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जाती है वो टूवर्ड्स द नॉर्मल क्या होती है, डिविएट होती है। तो हम एक लाइट रे बनाएंगे prism के अंदर जो कि टूवर्ड्स द नॉर्मल डिविएट हुई है। अब जब ये लाइट रे दूसरे वाले रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर पहुंचेगी तब वहां पर अगेन refraction होगा, क्योंकि अंदर वाला मीडियम हो गया डेंसर और बाहर वाला मीडियम क्या हो गया, रेरर। तो यहाँ पर वापस से refraction होगा, तो यहाँ पर हमें फिर से एक नॉर्मल बनाने की जरूरत पड़ेगी जो कि जो सेकंड रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसके परपेंडिकुलर होगी। सो ये सेकंड नॉर्मल हो गई है। अब अंदर वाला जो मीडियम है वो है डेंसर, बाहर वाला जो मीडियम है वो है रेरर। तो लाइट रे जो इमर्ज होगी वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल होनी चाहिए। और ये जो एंगल है उसे बोल देते हैं आर वन और इस एंगल को बोल देते हैं आर टू। तो ये इमरजेंट रे हो गई, और ये जो एंगल ई है वो है एंगल ऑफ emergence, और वो सेकंड वाला नॉर्मल और इमरजेंट रे के बीच में जो एंगल है उसके बराबर होता है, और उसे नाम दिया है ई के बराबर। अब यहां से हम समझेंगे सबसे पहले कि deviation क्या हो, deviation क्या होता है। तो deviation वो एंगल होता है जो इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे के बीच में होता है। अब यहाँ पर इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे दूर दूर है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उन दोनों के बीच में एंगल निकालने के लिए इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे इन्हें प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो जो इंसिडेंट रे है उसे हम आगे तक प्रोड्यूस कर देते हैं और जो इमरजेंट रे है उसे हम पीछे की तरफ प्रोड्यूस करते हैं। और जो इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे इनके बीच में जो एंगल होता है वो होता है deviation. तो deviation हमें क्या बताता है कि कितने एंगल से जो इंसिडेंट रे है वो बेंट हुई है, ये हमें बताता है deviation. तो डेल जो है वो deviation के लिए यूज होता है, मतलब एंगल ऑफ deviation. तो यहां तक मैं समझता हूं कि आपको deviation समझ में आ गया होगा कि deviation होता क्या है।
अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो एंगल ऑफ deviation है इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा देखें तो ये जो नॉर्मल है, नॉर्मल की बात करें तो ये जो पूरा एंगल है ये होगा 90 डिग्री के बराबर, और ये भी जो एंगल है वो होगा 90 डिग्री के बराबर। ठीक है, तो हमें यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल इमेजिन करना है। तो यहाँ पर P Q R और S, ये मैंने नाम दे दिया क्वाड्रिलेटरल का। So in quadrilateral P Q R S, P Q R S quadrilateral में हम देखें तो ये जो एंगल है इसे नाम दे देते हैं हम अभी के लिए C नाम दे देते हैं। ठीक है, in quadrilateral P Q R S angle A plus angle S plus दो जो एंगल है वो है 90 डिग्री के, तो 90 प्लस 90, और क्वाड्रिलेटरल के सारे एंगल का सम हम करें तो वो आना चाहिए 360 डिग्री के बराबर। तो ये एंगल ए हो गया, ये एंगल सी है, ये एंगल सी हो गया, और ये एंगल है 90 डिग्री और ये भी एंगल है 90 डिग्री। तो इन चारों एंगल का जो सम है क्वाड्रिलेटरल का वो किसके बराबर होना चाहिए, 360 डिग्री के बराबर। मतलब angle A plus angle C ये बराबर होना चाहिए 180 डिग्री के। ये हमें एक इक्वेशन मिल गई। अब यहाँ पर हम ट्रायंगल देखें, in triangle, triangle P Q R, P Q R triangle, P sorry P Q R नहीं, P R S, P R S, in triangle P R S angle R one plus angle R two plus angle C ये बराबर होना चाहिए 180 डिग्री के। ट्रायंगल के एंगल की सम की प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज करी है। और हम पहली इक्वेशन देखें और दूसरी इक्वेशन देखें तो दोनों का ही जो राइट हैंड साइड है वो सेम है। मतलब कि angle A plus angle C equals to होना चाहिए angle R one plus angle R two plus angle C. Angle C से एंगल सी हो जाएगा कैंसिल, और एंगल ए ये बराबर होगा angle R one plus angle R two. और इसे हम सिंपली लिखना चाहें तो A equals to R one plus R two लिख सकते हैं ना। हमें बस ये ध्यान देना है कि ए जो है वो एंगल ए है, R one angle R one है और आर टू जो है वो एंगल आर टू है। ये हमारे पास सबसे पहली इक्वेशन आई है। ठीक है, सो ये जो इक्वेशन आई है उसे मैं यहाँ पर साइड में लिख देता हूँ, A is equals to R one plus R two, और इतना ये जो पूरा पार्ट है वो मैं रब कर रहा हूँ। और उसके साथ में एक बात और है कि ये दोनों जो 90 डिग्री मैंने बनाए हैं अब इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, तो ये भी मैं रब करने जा रहा हूँ।
अब ये जो एंगल है वो है आई के बराबर, तो ये जो पूरा एंगल है वो भी होना चाहिए आई के बराबर, वर्टिकली अपोजिट एंगल। और ये एंगल है ई के बराबर, तो ये जो एंगल है वो भी क्या होना चाहिए, ई के बराबर। अब उसमें से इस, इस पूरे एंगल में से इतना जो पार्ट है वो है आर वन के बराबर, तो हम अगर इतने पार्ट की बात करें तो वो होना चाहिए आई माइनस आर वन, और इतने पार्ट की बात करें तो वो होना चाहिए ई माइनस आर टू के बराबर, I minus R one, E minus R two. ठीक है, इतना एंगल आई के बराबर हुआ, उसमें से इतना पार्ट आर वन है तो बचा हुआ क्या होगा, I minus R one. Similarly यहाँ पर इतना जो एंगल है वो है ई के बराबर और इतना पार्ट है आर टू, तो ये हो जाएगा ई माइनस आर टू के बराबर। अब यहाँ पर हमें ना डेल के लिए एक्सप्रेशन लिखने जा रहे हैं कि डेल की वैल्यू क्या होगी। तो इन ट्राइंगल पी टी आर, कौन सा ट्राइंगल, पी टी आर, ये एक ट्राइंगल है और इस ट्राइंगल के लिए जो एंगल जो डेल है वो एक्सटीरियर एंगल की तरह बिहेव कर रहा है। तो एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो बराबर होता है sum of opposite interior angle के। तो जो डेल है उसकी जो वैल्यू है वो बराबर हो जाएगी I minus R one plus E minus R two के, और इसे हम लिखना चाहें तो I plus E minus of R one plus R two, और जो R one plus R two है उसकी वैल्यू है ए के बराबर, जो कि होता है angle of prism. So del ये बराबर हो जाएगा I plus E minus A के बराबर। एक इक्वेशन तो ये है, दूसरी equation A is equals to R one plus R two, ये दो इक्वेशन है हमारे पास। अब हम किसके लिए देख रहे हैं, कंडीशन फॉर minimum deviation. अब जब minimum deviation होगा, minimum deviation मतलब जो डेल है वो सबसे ज्यादा मिनिमम होना चाहिए। उस कंडीशन पे क्या होता है कि जो एंगल ऑफ incidence है वो बराबर होता है एंगल ऑफ emergence के, और ये जो एंगल आर वन है ये भी इक्वल होते हैं, जो कि आर वन और आर टू बराबर होने चाहिए। और जब deviation मिनिमम होता है तो ये जो लाइन है ना, line P R, line P R मतलब पी आर, ये वाली लाइन, ये हो जाती है parallel to base of prism. जब भी deviation मिनिमम होगा तो ये जो लाइन पी आर है वो पैरेलल हो जाएगी किसके, बेस ऑफ prism के। तो minimum deviation की हम कंडीशन निकालें तो आई और ई बराबर होना चाहिए, तो वहां से तो आई और ई ये बराबर होना चाहिए, तो हम इसे ऐसा लिख सकते हैं I plus E minus A. और minimum deviation में जो एंगल ऑफ incidence है वो हो जाएगा del min plus A by two. Minimum deviation के लिए ये एंगल ऑफ incidence हो जाएगा और एंगल ऑफ refraction भी हम निकाल सकते हैं। आर वन और are to बराबर होंगे तो हम इसे मान लेते हैं कि ये आर के बराबर होना चाहिए। सो ए इक्वल्स टू हो जाएगा आर प्लस आर और आर की जो वैल्यू है वो हो जाएगी ए बाय टू। तो हमें एंगल ऑफ incidence मिल गया और एंगल ऑफ refraction मिल गया इस पहले refraction की बात करें तो। अब यहाँ पर हम स्नेल्स लॉ लगाएं पहले सरफेस पे जो refraction होगा उसके लिए, तो ये एंगल ऑफ incidence था और ये एंगल ऑफ refraction था पहले वाले सरफेस के लिए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ for surface one angle of incidence ये था आई के बराबर और एंगल ऑफ refraction ये बराबर था आर के। आर वन है तो हमने उसे आर के बराबर मान लिया, ठीक है। अब ये मैं रब करने जा रहा हूं और ये जो इक्वेशन है डेल की वो मैं यहाँ पर ऊपर साइड में लिख देता हूँ, क्योंकि ये जो इक्वेशन है वो बहुत जगह हमें आगे यूज में आएगी। और अब ये मैं रब कर रहा हूँ। अब हम minimum deviation के लिए Refractive Index की कंडीशन निकालेंगे, उसके लिए हमें स्नेल्स लॉ यूज करना है, वो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। Sine I by sine R equals to mu two by mu one. Mu two जो है वो Refractive Index होगा सेकेंड मीडियम का और म्यू वन जो है वो Refractive Index होगा फर्स्ट मीडियम का। तो minimum deviation के लिए जो एंगल ऑफ incidence है वो बराबर होना चाहिए del min plus A by two और जो एंगल ऑफ refraction है वो बराबर होना चाहिए ए बाई टू। और यहाँ पर हम केवल ये जो फर्स्ट सरफेस है उस पर refraction के लिए स्नेल्स लॉ यूज करेंगे। तो जो सेकेंड मीडियम है वो है prism जिसका Refractive Index है म्यू के बराबर, और जो फर्स्ट मीडियम है वो हमने एयर कंसिडर करा है जिसका Refractive Index होता है वन। सो वैल्यूज पुट करें तो साइन ऑफ ये हो जाएगा del min plus A by two upon R की वैल्यू है ए बाई टू, तो यहाँ पर आ जाएगा sine of A by two, ये बराबर होना चाहिए म्यू के। ये हमारे पास जब minimum deviation होगा prism में तो उसके लिए Refractive Index को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला यहाँ पर डिराइव हो गया, ठीक है। अब जब एंगल स्मॉल होते हैं तब जो साइन, जैसे फॉर स्मॉल थीटा हम बात कर लें, फॉर स्मॉल थीटा जो साइन थीटा है वो नियरली बराबर होता है थीटा के। जब भी एंगल स्मॉल होता है तो साइन थीटा नियरली किसके बराबर होता है, थीटा के। तो यहाँ पर जब ये जो एंगल ऑफ prism है ये बहुत ज़्यादा छोटा हो, बहुत ज़्यादा स्मॉल हो, उसके लिए हम एक कंडीशन यहाँ पर डिराइव करेंगे। सो ये इतना मैं पूरा रब करने जा रहा हूँ। सो ये कंडीशन कब आएगी, जब जो एंगल ऑफ prism है वो स्मॉल होगा। उस कंडीशन में जो साइन ऑफ डेल मिन, या सिंपली हम डेल बोल देते हैं, डेल प्लस ए बाई टू ये नियरली बराबर होगा del plus A by two के, और sine of A by two ये नियरली बराबर होगा ए बाई टू के। जब एंगल ऑफ prism स्मॉल होगा तो हमें ये कंसिडर करना है और ये वैल्यूज हम इस फॉर्मूले में पुट करें, सो हमें मिलेगा del plus A by two upon A by two ये बराबर हो जाएगा म्यू के, और टू से टू हो जाएगा कैंसिल, और यहाँ से जो डेल की वैल्यू आएगी वो होगी mu minus one into A. ये फॉर्मूला आपको तब यूज करना है जब जो एंगल ऑफ prism है वो बहुत ज़्यादा छोटा हो। तो ये तो पूरा हो गया, हमने minimum deviation के लिए जो भी रिलेटेड जो भी डेरिवेशंस थे वो हमने यहाँ पर अभी कर लिए।